नमस्कार, Pakshalabypushplata चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे डिलीशियस आलू की बर्फी। आप इस बर्फी को व्रत में या जब भी आपका मीठा खाने का दिल करे तो आप इसे बना सकते हैं। ये बर्फ़ी सभी को बेहद पसंद आती है और ख़ास तौर पर बच्चे इसे खाना बेहद पसंद करते हैं। तो चलिए इस टेस्टी बर्फ़ी को बनाना शुरू करते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने चार उबले आलू को छील लिया है। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। इसमें गुठलियाँ ना हो, इस बात का ध्यान रखना है। कढ़ाई में वन टेबल स्पून घी गरम करेंगे और उसमें थोड़े से काजू और बादाम काट कर हम ऐड कर लेंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर भून कर हम इन्हें निकाल लेंगे। और जब ये ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें दरदरा कूट कर तैयार कर लेंगे। और फिर उसी कढ़ाई में हम आलू के मिश्रण को डालकर भूनेंगे। जितने अच्छे तरीके से हम आलू को भूनेंगे, बर्फ़ी हमारी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। बीच में एक आध चम्मच घी ऐड करके मिश्रण की अच्छे से भुनाई करेंगे। बर्फ़ी में मिठास और टेस्ट के लिए डालेंगे हम दो चम्मच शुगर पाउडर, साथ ही डालेंगे दो चम्मच milk powder. Milk powder optional है, पर डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट पाउडर भी डाल सकते हैं। भुने हुए और क्रश किए हुए काजू बादाम भी मैंने ऐड कर लिए हैं। अच्छे से मिक्स करते हुए हम इन्हें फिर से भूनेंगे। गैस फ्लेम को मीडियम रखिए और उलटते पुलटते उसे अच्छे से भूनते रहिए। बढ़िया से फ्लेवर के लिए थोड़ी सी इलायची पाउडर ऐड करेंगे। हमें आलू के मिश्रण को जब तक भूनना है, जब तक कि मिश्रण अच्छे से भुन ना जाए, कलर चेंज ना हो जाए, इस प्रकार से जैसा वीडियो में दिखाई दे रहा है। उसके बाद हम किसी थाली या ट्रे में इसे डाल देंगे और अच्छे से स्पैचुला से सेट कर देंगे। गार्निशिंग के लिए हम कोई भी ड्राई फ्रूट्स बारीक काट कर ऊपर डाल देंगे। तो मैंने थोड़े से पिस्ता बारीक काट कर डाल दिए हैं। अब हम इसे एक दो घंटे के लिए जमने के लिए रख देंगे। अगर आपको जल्दी है तो आधा घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख दें। मैंने इसे डेढ़ दो घंटे के लिए बाहर ही रखा था। ये अच्छे से जम गया है तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आलू की बर्फी इस प्रकार से आप ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत टेस्टी लगेगी। मेरी ये छोटी सी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत।